युगों युगों से चल रहा है मेल, ग्रह नक्षत्रों का सब है खेल। ब्रह्मांड में ग्रह रोज बदलते हैं अपनी चाल। आइए जानते हैं आज कौन सी राशि होगी माला माल।
जय शनिदेव। प्रिय भक्तगणों, मैं स्वामी राजर्षि शनि पीठ मंदिर, ईस्ट पटेल नगर, नई दिल्ली से आज आपके समक्ष प्रस्तुत हूँ। दस वर्ष की आयु से ही मैं अपने पूजनीय पिताश्री Guru Rajneesh Rishi ji के निर्देशन में astrology, न्यूमरोलॉजी एवं धर्म ग्रंथों का अध्ययन कर रहा हूँ। तो क्या कहते हैं आपके सितारे, कैसा रहेगा आज आपका दिन, क्या करें क्या ना करें, किन चीजों से सावधान रहना है, यह सब जानने के लिए आखिर तक देखते रहिए आज का राशिफल।
आज सत्रह जनवरी दो हज़ार बीस दिन शुक्रवार, माघ मास का कृष्ण पक्ष चल रहा है और आज सप्तमी तिथि सुबह सात बज के अट्ठाईस मिनट तक रहेगी और उसके पश्चात अष्टमी तिथि लग जाएगी। आज अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बज के दस मिनट से लेकर बारह बज के बावन मिनट तक रहेगा। इस दौरान किसी भी शुभ कार्य की शुरुआत करने से आपको उसमें सफलता प्राप्त होगी। आज राहु काल दोपहर ग्यारह बज के बारह मिनट से लेकर बारह बज के इकतीस मिनट तक रहेगा। इस दौरान किसी भी शुभ कार्य को करने से आप सभी लोग परहेज करें। जिन भी भक्तगणों ने हमारे इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, उनसे मेरा अनुरोध है हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे हर लेटेस्ट वीडियो की जो नोटिफिकेशन है वो उन तक सबसे पहले पहुंच सके। हमारी इस वीडियो को लाइक करें, उसको शेयर करें, कमेंट करें।
अब मैं आपको बताने जा रहा हूं सिंह यानी कि लियो राशि वाले जातकों का आज का दिन कैसा बीतेगा। आज आपके वर्क प्लेस पर सभी के साथ बहुत अच्छे संबंध बने रहेंगे और आपको कोई बोनस या सैलरी इंक्रीमेंट मिलने की भी संभावना दिखाई दे रही है। बॉस भी आज आपकी कार्यकुशलता के कायल हो जाएंगे, परंतु आज आपको अपने शत्रुओं से सावधान रहना है। आज वो आपको नुकसान पहुंचाने का भरसक प्रयास करेंगे। जुआ और सट्टा बाजार में पैसा लगाना आज आपके लिए हानिकारक हो सकता है।
भक्तगणों, इस चर्चा को आगे बढ़ाने से पूर्व मैं आपसे कहना चाहूंगा कि यदि आपका या आपके बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, एग्जाम में अच्छे नंबर नहीं आ पा रहे हैं, या नौकरी मिलने में समस्या हो रही है, या नौकरी तो मिल गई है पर प्रमोशन नहीं हो पा रहा है, इनकम से ज्यादा खर्चा हो जाता है, ट्रांसफर हो रहे हैं, शादी नहीं हो पा रही है, या आपका अपना घर नहीं बन पा रहा है, आपका जो व्यापार है उसमें वृद्धि नहीं आ पा रही है, आपके पास धन की कमी बनी रहती है, या आपका स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहता, आप हर समय बीमार रहते हैं या आपके बच्चे बीमार रहते हैं, या अन्य ऐसी किसी भी समस्या से आप पीड़ित हैं, तो आप स्क्रीन पर आ रहे नंबरों पर हमारी वेबसाइट पर जाकर या ईमेल के माध्यम से या व्हाट्सएप वीडियो कॉल के द्वारा Guru Rajneesh ऋषि जी से या गुरु माँ रुक्मणी जी से या आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं, जिसके लिए आपको एक छोटी सी फीस जरूर देनी होगी, जिसका प्रयोग शनिपीठ मंदिर की व्यवस्था चलाने के लिए, हमारे द्वारा गरीब लड़कियों के लिए फ्री कंप्यूटर इंस्टीट्यूट चलाने के लिए, कर्म के काम जैसे कि यज्ञों महायज्ञों के आयोजन के लिए, प्रसाद एवं लंगर के वितरण के लिए किया जाता है। आपके द्वारा दी गई इसी फीस में से हम अगले दिन प्रमुख रूप से आपके नाम से आपके लिए पूजा अवश्य करते हैं।
आज आप काले कुत्ते को भोजन कराएं, यह आपके लिए अत्यंत शुभ होगा। लव लाइफ के मामले में आज आपके अपने पार्टनर को खुश करने के सभी प्रयास असफल हो जाएंगे। कोई झगड़ा कलेश होने की भी संभावना दिखाई दे रही है। प्रिय भक्तगणों, यदि आपको ऐसा लगता है कि आपकी लव लाइफ में हमेशा तनाव की स्थिति बनी रहती है या छोटी छोटी बातों पर आए दिन आपके झगड़े होते रहते हैं, तो तुरंत ही स्क्रीन पर दिए हुए नंबरों पर हमें संपर्क करें और अपनी और अपने पार्टनर की जन्म कुंडली Guru Rajneesh ऋषि जी या गुरु मां रुक्मणी जी को दिखवाएं और ऐसे उपाय प्राप्त करें जो आपकी लव लाइफ को ट्रैक पर ले आएंगे।
Singh rashi वालों, अगर आप अपने गृहस्थ जीवन में लड़ाई झगड़ों से परेशान हैं और आप अपने लाइफ पार्टनर को कंट्रोल करना चाहते हैं तो आपको अपने हाथ में एक मंत्र सिद्ध प्राण प्रतिष्ठित नीलम की अंगूठी अवश्य ही धारण करनी चाहिए। यदि आप स्वयं Guru Rajneesh ऋषि जी द्वारा अभिमंत्रित अंगूठियों को प्राप्त करना चाहते हैं तो आप अभी ही स्क्रीन पर दिए हुए नंबरों पर हमें संपर्क कर सकते हैं। किसी भी रत्नों की अंगूठी को खरीदने से पूर्व आपको अपनी कुंडली का अध्ययन किसी योग्य एस्ट्रोलॉजर द्वारा अवश्य ही करवा लेना चाहिए और यदि आप हमसे ज्योतिष परामर्श लेना चाहते हैं तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं।
अब मैं आपको बताने जा रहा हूं वो चमत्कारी उपाय जिसे करने से आप बजरंगबली हनुमान जी की कृपा का पात्र बन सकते हैं और वे स्वयं आकर हर विपत्ति में आपकी और आपके परिवार की रक्षा करेंगे। आज आप प्रातःकाल उठकर पवित्र होकर पीपल के पत्ते तोड़ लें और उन पर कुमकुम या चंदन से हे राम लिखें। उसके पश्चात आप उन पत्तों की माला बनाकर हनुमान जी को अर्पित कर दें और उनसे आपकी रक्षा करने की प्रार्थना करें। आज इस उपाय को श्रद्धा पूर्वक करने से हनुमान जी आपसे प्रसन्न होंगे और हर मुसीबत में आपकी रक्षा करेंगे। आज का राशिफल देखते हुए मैं आपको तीन स्टार देता हूं।
नाम वरुण घोष है। हम कलकत्ता से दिल्ली में आया था। बहुत दिन कुछ इधर उधर बहुत पंडित के पास गया था, कुछ काम नहीं हुआ। फिर अचानक इधर एक राजेंद्र प्लेस में गुरुजी का बैनर देख के हम इधर आया था। तो ये हम नाक पहना है, पहनने के बाद हमको पहले से बहुत ही अच्छा काम हो रहा है। और लोगों को भी हम बोलना चाहता है कि आप लोगों का कुछ प्रॉब्लम गुरुजी के पास आइए, गुरुजी आप लोगों का प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करेंगे।
हमारे वेदों, पुराणों, धर्म ग्रंथों और ज्योतिष शास्त्रों पर आधारित उपायों को और अधिक जानने के लिए हमारे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को यहाँ पर क्लिक करके आप देखते रहें।